हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अगला लेसन पढ़ने वाले हैं अवर क्लॉथ्स। क्लॉथ्स मतलब हमारे कपड़े। Try to think about this. क्या आपने कभी सोचा है animals wears no clothes? Animals कभी कपड़े नहीं पहनते, बट पीपल do, लेकिन हम लोग पहनते हैं। Why is it so? ऐसा क्यों होता है? Animals body is covered with coats like wool, fur and thick skin. क्योंकि एनिमल की बॉडी किससे कवर होती है? वुल मतलब जो ऊन होता है उससे, फर मतलब छोटे छोटे बाल उनके शरीर पर होते हैं, थिक स्किन मतलब उनकी स्किन कैसी होती है? बहुत थिक होती है। This body coats protect them from the sun, wind and rain. Animal की बॉडी जो होती है वो कुछ इस तरह से होती है, इसलिए उनके इसीलिए वो सूरज की रोशनी से, सन मतलब सूरज की रोशनी से, वाइंड मतलब तेज हवा से और रेन मतलब बारिश से भी वो बिना कपड़ों से के भी अपना खुद का प्रोटेक्शन कर सकते हैं। अभी देखो यहाँ पे जो भी एनिमल दिए हैं उनके शरीर पर अलग-अलग तरह की स्किन है जो उन्हें प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। जैसे कि एलिफेंट है, एलिफेंट की स्किन बहुत ही थिक होती है, इसलिए वो अपना प्रोटेक्शन आराम से कर सकते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे शिप है जिसके शरीर पर वुल है, वुल जिससे हमारा स्वेटर बनता है, तो वो उसके शरीर पर ही होता है, इसलिए वो अपना प्रोटेक्शन खुद कर सकती है, इसलिए वो बिना कपड़ों के रह पाते हैं। और बाकी जो एनिमल हैं उनके शरीर पर फर हो, मतलब छोटे केस होते हैं, छोटे बाल होते हैं और उनकी स्किन भी थिक होती है। People wear clothes to protect their body and skin from heat, cold and rain. लेकिन हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। देखो यहाँ पे पिक्चर में बताया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उस हमारा हमारी स्किन और बॉडी का बॉडी को हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। किससे? हीट मतलब तेज धूप से, कोल्ड मतलब ठंडी से और रेन मतलब बारिश से, ठीक है। इसलिए हमें कपड़े पहनने पड़ते हैं क्योंकि हमारी स्किन वैसे नहीं होती है। अभी हम विंटर सीजन का देखेंगे। We feel cold in the winter season, मतलब विंटर मतलब क्या? ठंडी का मौसम। ठंडी के मौसम में हमें कैसे फील होता है? कोल्ड मतलब ठंडी लगती है। तो we wear woollen clothes like sweaters, jackets, scarves, socks to keep ourselves warm. मतलब जो भी कपड़े ठंडी के सीजन में हमें गर्म रख सकते हैं वो कपड़े हम विंटर सीजन में पहनते हैं। जैसे कि स्वेटर्स, ठीक है, जो कि वूल का बना होता है, ऊन का बना होता है, ठीक है।
जैकेट्स, स्कार्फ, सॉक्स, देखो यहाँ पे दिए हैं सारे वुलन क्लॉथ्स दिए हैं जो हम ठंडी में पहनते हैं। उसके बाद है समर सीजन, मतलब गर्मियों का season. In the summer season it is very hot, मतलब गर्मी लगती है, ठीक है, समर के सीजन में गर्मी लगती है। So we wear cotton and light coloured clothes. तो गर्मियों के सीजन में हम कौन से कपड़े पहनते हैं? कॉटन के और लाइट कलर के, ठीक है। Cotton clothes keep us cool. Cotton के जो कपड़े होते हैं वो हमें कूल रखते हैं, मतलब ठंडे रखते हैं। Never wear black coloured clothes in summer. हमें कभी भी समर में ब्लैक कलर के जो कपड़े होते हैं वो नहीं पहनने होते हैं, क्योंकि they make us feel very hot. वो हमें ज़्यादा गर्मी महसूस दिलाते हैं। That's because dark colour absorb more heat than light colours. मतलब जो डार्क कलर के कपड़े होते हैं वो हमें ज़्यादा गर्मी महसूस करवाते हैं, इसलिए हमें समर सीजन में कौन से कपड़े पहनने हैं? लाइट कलर के। अभी है rainy season. We all love to get wet in the rain. हम सबको बारिश में भीगना बहुत पसंद है। But it is not good always. पर ये हमेशा सही नहीं है। So we protect our self from not getting wet by using umbrella and raincoat. इसलिए हमें बारिश के सीजन में खुद को प्रोटेक्ट करना होता है, तो हमें हम किसका इस्तेमाल करते हैं? अम्ब्रेला और रेनकोट का। We wear gum boots to protect our legs too. हम हमारे पैरों को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या पहनते हैं? गम बूट्स पहनते हैं, ठीक है। Leather shoes may get spoiled when soak in water. Leather के शूज नहीं पहनते हैं क्योंकि वो पानी में खराब हो जाते हैं, ठीक है। स्पॉइल्ड मतलब खराब हो जाते हैं। The gum boots are made of plastic and are waterproof. Gum boot जो होते हैं वो प्लास्टिक के बने होते हैं और वाटर प्रूफ भी होते हैं, इसलिए हमें रेनी सीजन में गम बूट्स यूज करना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है काइंड्स ऑफ क्लॉथ्स, मतलब अलग अलग तरह के कपड़े। Do you know there are different kinds of clothes? क्या आपको पता है अलग अलग तरह के कपड़े होते हैं? People living in different places wear different kinds of clothes. अलग अलग जो पीपल होते हैं वो अलग अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। This are the common clothes which we wear. जो भी यहाँ पे सारे कपड़ों के डिजाइन्स आपको दिए हैं ये सारे कॉमन क्लॉथ्स हैं, ठीक है, जो हम पहनते हैं हमेशा। We also have formal and casual clothes. उनको हम कैसे पुकारते हैं कि ये फॉर्मल क्लॉथ्स है और ये कैजुअल क्लॉथ्स है, ठीक है, ऐसे बोलते हैं। When your father goes to work he wears formal clothes. जब भी आपके पापा काम पर जाते हैं, ऑफिस में जाते हैं, तो वो कौन से कपड़े पहनते हैं? Formal. But when he goes out to market, जब भी वो मार्केट जाते हैं तो वो कौन से कपड़े पहनते हैं? कैजुअल, ठीक है। और elsewhere he wears casual clothes, ठीक है। तो ये वाला डिफरेंस आपको अच्छे से समझ ही गया होगा।